हेलो दोस्तों स्वागत है आग का आज के हमारे इस वीडियो में आज में आपको बताने वाला हुँकि आप अपने स्लाइस एकाउंट क्रेडिट कार्ट को डिलीट नहीं कर पा रहे हैं तो क्यों नहीं कर बारे हैं उसलोग मुझे कमेंट कर रहे हैं कि मैंने अपने करने के लिए वीडियो में आपको बताया हुआ कि कैसे डिलीट किया जाता है मैं आपको डिस्क्रिप्चन बॉक्स में लिंक दे दूंगा आपको तीन में बताया है उस वीडियो में जिसकी है व्य hammock करने के लिए करने का के लिए अगर और करने के लिए उसका भी link आपको description box में मिल जाएगा मैंने आपको वहाँ पे काफी अच्छे तरीके से बताया है कि कैसे आप complaint कर सकते हैं और RBI के obertsman में आप complaint करके आपको slice credit card account को delete करा सकते हैं या आपका अधिकार है कि आप अपने account को delete करा सकते हैं आप RBI के obertsman में complaint कीजिए और वह complaint तरीक कीजिए जब आपने apply कर चुका है slice credit card account को delete कराने के लिए official side slide के ठीक है delete करने के लिए आपने आवेदन दे चुका है वह भी hand retain में होना चाहिए जिसकी help से आप अपने account को बहुत जल्द ही delete करा सकते हैं अगर आप manually type करके करते हैं तो उतना valuable नहीं होता है जितना valuable आप लेकर आप वहाँ पे file को attach करते हैं सबसे पहले आप अपने account को clear किजिए due जितने हैं उसे clear किजिए दूसरी बात है कि आप जब भी delete करने के लिए apply किजिए mail के through मैंने description box में बताया हुआ है description box में मैं link दे दूंगा फिर आप handwritten में लेकर RBI के वैट्समें में भी आप mail कर सकते हैं कि मेरे account नहीं delete गया जा रहा है अगर आपका account delete नहीं होता है तो अगर आप handwritten देते हैं तो slice credit card वाले ही delete कर देते हैं इनकेस नहीं होता है तो आपको secondary अप समय ने बता दिया है आप उसके help से भी आप delete गरा सकते हैं लेकिन सबसे ज़रूरी बात यहां पर है कि आपका जितने भी due है आपने जो भी due लिया हुआ है slice credit card account से उसे clear किजिए उसके बाद ही आप delete के लिए apply किजिए आपको यह बात समझ में आगिया हुआ कि कैसे आपका account delete होगा मिलते हैं नेक्स वीडियो में तब लिए बाए टेक केर चाहिए